मित्रों, हम हर दिन, हर वक्त येक शब्द का प्रयोग करते हैं, जो सारी अंग्रेजी में तो इस उद्देश से इसका प्रयोग करते हैं कि हमें छमा करो वास्तों में इसका अर्थ छमा करो नहीं है, इसका अर्थ है उदास, खिन, दुखी, खेद समझो कोई अपनी घर की एक बुरी घटना हमें समझाता है तो हम कहते हैं I am sorry मतलब तुमारी जो घर की बुरी घटना के वज़े से मैं भी पस्चाताब कर रहा हूं, दुखी हूं, खेद हो रहा है इसका मतलब यह नहीं कि हमें चाहिए, माफ कर दो यूँकि आजकल यह शब्दकोश भी इस माफ कर दो के उद्देश से ही उसमें आर्थ दे रहे हैं वास्तवे का रतिया है कि खिल्न खेद इसलिए इस विशे को हम सब तक पहुँचा कर सही अंगरी जी का प्रयोग करेंगे और हर दिन जो हम सारी का प्रयोग कर रहे हैं उसका अर्थ यह है कि हम भी आपके साथ दुखी हैं धन्यवाद आपका केपि इब्राहिम खान